च्छै ऐसी बातें बताऊंगा जिसके बाद जिंदगी में आपकी हार नामुम्किन हो जाएगी ये च्छै बातें अपने अंदर ऐसे डाल लीजिए जैसे सर्दियों में गरम गरम चाहे सीधी गले में डाल लेते हैं अपको पता है सच में ऐसे च्छै रूल जिससे आप जिन्दगी में जीत सकते हैं नहीं तो भाई वीडियो ये आपके लिए बनी है आज मैं आपको बस च्छै ऐसी बातें बताऊंगा जिसके बाद जिन्दगी में आपकी हार नामुम्किन हो जाएगी ये च्छै बातें अपने अंदर ऐसे डाल लीजिए जैसे सर्दियों में गरम गरम चाय सीधी गले में डाल लेते हैं तो चलिए बात करते हैं च्छै रूल की शिक्स रूल टू इन लाइफ बट बिफोर देट उससे पहले आप मुझे कमेंट करके बताएंगे आपकी लाइफ का क्या रूल है जिससे आप जीते आ रहे हैं और हम बात करी रहे हैं पहला रूल खुद के लिए एक वीजन क्रिएट कीजिए कि ये करना है बस भेड़ चाल में घुस मत जीए उसके बाद दूसरा रूल compare yourself किसे और के साथ नहीं to the old you तुम्हारे पुराने वर्जन के साथ compare करके देखो कि अच्छा हूँ बुरा हूँ growth हुई नहीं हुई को skill सिखी कि नहीं सिखी life कहा गई कहा नहीं गई कभी भी अपने आपको दूसरों के साथ compare नहीं करना है हमेशा खुद के साथ compare करना है और try to find mistakes क्यार ये पहले आता था या नहीं आता था अभी आता है that's great लेकिन पहले भी नहीं आता था अभी भी नहीं आता मतलब की गलत आप जिन्दगी में कुछ कर ही नहीं रहे है तीसरी चीज growth is outside the comfort zone भाई comfort zone छोड़ना पड़ेगा ये rule जिन्दगी में अपना लो जहां मजयान लग जाए तो भीया समझ जाओ comfort zone में घुस गयो इससे बाहर जाके कुछ करो देखे विरिंदर सहवाग ने बात की थी कि वो बहुत ज़ादा खराफ फों में चल रहे थे और जब भी पैर बाहर निकाल के खेल रहे थे भाई out हो ही जा रहे थे उनके बसका नहीं था तो उन्हेंने पीछे खेलना start किया उसके बाद उनकी जो strike rate थी वो slow हो गई थी और बहुत घबरा घबरा के खेलने लग गए थे उसके बाद उन्हें क्या किया face कि भाईया नहीं comfort zone नहीं खेलना पीछे आके नहीं खेलना साला आगे जाके खेलना पेशक out हो जाओंगा लेकिन comfort zone में नहीं आओंगा अब आप जानते हैं सहवा को हर कोई जानता है किस तरीके के कितने खतरना खिलाड़ी है अगली चीज़ आती है reading books भाई मैं हर बार कहता हूँ readers are leaders ये rule जिन्दगी में अपना लो पढ़ना स्टार्ट करो when you open a book you open a mind बहुत कुछ सीखने को मिलता है personally मेरी राय है जो लोग book नहीं पढ़ते please book पढ़ना स्टार्ट करो जिन्दगी में आपको खुद बदलाव नजर आएंगे अगला rule foggy but don't forget मतलब की माफ कर दो कोई नहीं लेकिन भूलो मत कि उसने किया क्या था क्योंकि भाई अगली बार दोखा खाने से अच्छा है इस बार ही prepare रहके रहो कि हाँ इस बार तो भाई सादे में से नहीं बनूँगा क्योंकि business में भाई धोके ही मिलते है loyalty बहुत कम लोगों के अंदर होती है तो अगर तुम यह सोचके रहा जाओगे बार हो जाएगा वहां संतुष्टी मिल जाएगी लेकिन quit करना ना तो सीखा और ना अपने बच्चों को सीखाना भाई लड़ो आखरी दम तक लड़ो आखरी सास तक लड़ो बंदुक की गोलिया निकल लगे तो साला बंदुक फैक के मार दो लेकिन quit करना पाप है पाप अगर यह आ गए तो यह जिन्दगी बहुत आसान लगेगी इन पे काम करेंगे आप और अपनी जिन्दगी को बदलेंगे बागी वीडियो कैसे लगी कैसे लगे यह मेरे 6 रूल जो आपको बदल देंगे बागी मैं हूँ ही कमेंट में कुछ भी पूछ सकते हैं आपकी हर एक चीज का जवाब देने के लिए बाई रेडि हैं मिलता हूं पहजन तब तक के लिए आप सभी को अलविदा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा लें